Hey guys, Omi back with another video. So guys, आज के इस वीडियो से मैं एक नई सीरीज शुरू कर रहा हूँ जो होने वाली है best tech companies with made in India products. So guys, इस सीरीज के बारे में बात कर लेते हैं। तो इस सीरीज में आपको मैं बताने वाला हूँ कौन सी कौन सी ऐसी बेस्ट कंपनीज है जो मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स बनाती है, जो बहुत ही अच्छी क्वालिटी और बहुत ही अच्छे फीचर्स के साथ आते हैं। तो डेफिनेटली वीडियो बहुत ही मतलब ये सीरीज बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करना भूलना मत अपने Omi Tech Reviews चैनल को और बेल आइकन जाना भूले। So guys, coming back to the video. So आज के इस वीडियो के लिए मैंने चूज किया है जो है Zebronics. तो Zebronics के बारे में तो आप जानते ही होंगे, बहुत सारे ऐसे ComputerPeripherals और ऐसे TechProducts, बहुत ही ऐसे कूल प्रोडक्ट्स बनाते रहते हैं ये Zebronics और बहुत अच्छे इनोवेशंस भी करते रहते हैं। तो डेफिनेटली इसको आज पूरा कवर करने वाले डिटेल में, तो पूरा वीडियो देखिए गाइस और सब्सक्राइब करना ना भूले अपने Omi Tech Reviews चैनल को और बेल आइकन बजाना भूले। So guys, for now let's get started. Welcome back to the video guys. और जैसे आप जानते हो मैंने यहाँ पे Zebronics के बारे में आपको जैसे बताया, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Zebronics के बारे में। तो यहाँ पे कुछ नोट्स लिखे हुए मैंने, तो उसके बारे में आपको रेफर करके मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। सो गाइस, बेसिकली Zebronics ये आपको 1997 में ये इंट्रोड्यूस हुआ था और Zebronics ये ब्रांड, और ये चेन्नई बेस्ड कंपनी है। तो बेसिकली ये इंडियन कंपनी है, तो चेन्नई में इसका प्रोडक्ट प्रोडक्शन प्लांट है। और गाइस इनका मेन विजन यही है कि आपको ये इजी ऑन पॉकेट Accessories या फिर जो भी इनके प्रोडक्ट्स ऑफरिंग है वो सारे इजी ऑन पॉकेट हो। तो बेसिकली इन्होंने सारे बजट कैटेगरी को सेगमेंट किया है कि कैसे इसको मतलब सारे प्रोडक्ट्स को इजी ऑन पॉकेट और क्वालिटी को मेंटेन भी करते हुए, सारे अच्छे फीचर्स को मेंटेन करते हुए easy on pocket, as an easy on pocket को जो रेफरिंग मैं दे रहा हूँ वो बेसिकली आपको मतलब बजट कैटेगरी में अच्छे प्रोडक्ट्स मिले, तो दैट इज द थिंग. और फिर गाइज इसकी country of origin is India. So definitely जैसे आपको बताया कि इसका प्रोडक्शन प्लांट चेन्नई में है, तो चेन्नई में इसकी असेंबलिंग वगैरह होती है, तो वैसा है। फिर उसके बाद हमें इसकी अलग अलग प्रोडक्ट लाइंस के बारे में बात कर रहे थे। और गाइज बहुत सारे इसमें प्रोडक्ट्स, बहुत सारे प्रोडक्ट लाइंस है, तो बहुत अलग अलग इनोवेशंस किए हैं Zebronics में, तो और वो बहुत ही अच्छी बात है। So guys, getting back to that, तो Audio. सो गाइस Zebronics ने Audio के मामले में बहुत अलग अलग इनोवेशंस किए। उनके wire wired earphones, wireless earphones, headphones, wired earphones, home theatre, sound bars, बहुत कुछ आया है और बहुत ही अच्छे बजट रेंज में और अच्छे फीचर्स को मायने रखते हुए सारे उन्होंने अलग अलग सेगमेंट्स में बहुत अच्छे से नेल किया है सारे प्रोडक्ट्स को। और प्राइस को देखते हुए वैल्यू फॉर मनी भी है इनके प्रोडक्ट्स, तो डेफिनेटली आप उन्हें कंसिडर कर सकते हो। मैं इन सारे प्रोडक्ट लाइंस की Master Link मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो अगर आपको उनके प्रोडक्ट्स चेकआउट करने के Audio कैटेगरी में कौन से कौन से Zebronics के आपको प्रोडक्ट मिल जाते हैं, तो उस Master Link से आपको सारे प्रोडक्ट्स की लिस्ट मिल जाएगी, तो definitely you can consider that. और गाइज तो बहुत मुझे पसंद आया, मैंने उसके पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर्स भी देखे हैं Zebronics के, वो भी बहुत ही अच्छे बजट रेंज के साथ आते हैं, अलग अलग आरजीबी लाइट्स के साथ आते हैं, अलग अलग wattage, five watt, three watts, budget category में से लेके प्रीमियम तक भी जाते हैं। और इवन उसका अभी जो जेब ज्यूक समथिंग एक साउंड बार आया 5.1 साउंड बार डॉल्बी एटमॉस को एनेबल करते हुए, तो वो भी बहुत ही अच्छी बात है। तो मतलब बहुत अच्छी Audio रेंज के उन्होंने सारे प्रोडक्ट्स को रेंज किया हुआ है, तो दैट्स द थिंग. फिर अभी आगे बढ़ते हैं जो होने वाले हैं smart home products. So guys definitely unlike Alexa और गूगल असिस्टेंट, SmartHome के फीचर्स में Zebronics ने भी एक नया प्रोडक्ट ऑफरिंग शुरू किया है। मतलब वो भी of course based by Google Assistant या फिर एलेक्सा ही होने वाला है। बट गाइस उन्होंने भी स्मार्ट स्पीकर्स इंट्रोड्यूस किए हैं, या फिर उन्होंने smartphone, smart adapter, smart bulbs जो होते हैं वाईफाई कंट्रोल के साथ, तो वो सब स्मार्ट लाइट्स को इंट्रोड्यूस किया है अपने Zebronics के ब्रांड के अंदर। तो और गाइस उन्होंने एक नया कुछ प्रोडक्ट ऐड ऑन किया है जो अभी मैंने चेकआउट किया, जो है बेसिकली ऐसा एक अडेप्टर होता है I R remote adapter. सो वो आप अगर अपने होम में रखोगे, SmartHome में, और अगर आपके पास सारे स्मार्ट प्रोडक्ट्स है तो उसकी मदद से आप डेफिनेटली कंट्रोल कर सकते हो सारे प्रोडक्ट्स को जो भी स्मार्ट है अपने स्मार्टफोन के स्मार्टफोन को कनेक्ट करके, जैसे मैंने आपको बताया, तो सारे आ, बोलते हैं वर्चुअली कनेक्ट हो जाते हैं और फिर उसके बाद आप इजीली कंट्रोल कर पाओगे आपके फैंस, लाइट, टीवी, जो भी स्मार्टफोन स्मार्ट प्रोडक्ट्स है उनको। और फिर हमें मिल जाता है गाइज गेमिंग या ComputerPeripherals. तो गाइज Zebronics पहले से ही ComputerPeripherals में था और अभी उन्होंने बहुत इनोवेशंस और अलग-अलग <laughs> सो गाइज बेल बज गई तो मुझे अटेंड करना पड़ा डोर। तो anyways guys coming back to the video, तो आज अभी जैसे मैंने आप कंटिन्यू करा था कि होम गेमिंग कंप्यूटर्स और ComputerPeripherals के बारे में, तो ComputerPeripherals तो पहले से ही ये Zebronics हमेशा से ऐसा उनकी ऑफरिंग थी। Zebronics बेसिकली ऐसा ही ब्रांड था कि बजट सेगमेंट में अच्छे अच्छे computer peripherals as in keyboard, mouse, उनका क्या बोलते हैं मॉनिटर और बहुत कुछ ऐसे ComputerPeripherals हमेशा से ऑफरिंग थी। तो अभी उन्होंने बहुत अपग्रेड कर दिया है और उनकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी हो चुकी है और बहुत ही अच्छे बजट रेंज में उनकी ऑफरिंग है। अभी ये बहुत सारे गेमिंग आरजीबी मैकेनिकल कीबोर्ड्स के बारे में अभी बहुत ट्रेंड चल रहा है, तो वैसे ही ये आ, उनके कॉम्बो ऑफर्स है गेमिंग Mouse और गेमिंग Keyboard का एकदम कॉम्बो ऑफर, या फिर अगर आपको नॉर्मल Keyboard चाहिए ऑफिस वर्क या फिर नॉर्मल प्रेजेंटेशन के लिए, तो वैसे भी आप यूज कर सकते हो। तो इन्होंने नॉर्मल कीबोर्ड्स भी किए हैं, चिकलेट कीबोर्ड्स और फिर नॉर्मल Mouse, मतलब बेसिकली सारे ऑफरिंग्स है, Keyboard, Mouse, मॉनिटर, फिर आपको उसमें वेबकैम मिल जाता है, Zebronics का वेबकैम मिल जाता है, जो बहुत ही अच्छे फीचर्स लाइक 1080p रिकॉर्डिंग और फिर अलग-अलग रेजोल्यूशंस के साथ भी आ जाता है। So that's really a good thing. So basically आपको कभी भी टेंशन नहीं लेनी है, Zebronics के ComputerPeripherals हमेशा से बहुत अच्छी क्वालिटी और बहुत अच्छे uh, क्या बोलते हैं उसे क्वालिटी और बजट कैटेगरी में आ जाते हैं तो डेफिनेटली आप कंसिडर कर सकते हो। हाँ बट कभी कभी बस आपको देखना है कि क्वालिटी थोड़ी सी कभी कभी वो स्पेसिफिकेशन के हिसाब से ऑफरिंग होती है, वो उतनी टॉप नॉच नहीं होती है, तो आप प्रोडक्ट चूज कर लो वाइजली आपके प्रेफरेंस के हिसाब से। So that's the thing. Anyways guys, तो अभी ये मुझे बहुत अच्छी बात लगी Zebronics के बारे में, क्योंकि इन्होंने जो एनवायरनमेंट के हिसाब से अडेप्ट कर लिया खुद को, अपने कंपनी को। जो जैसे आप जानते हो अभी ये कोरोना वायरस Covid-19 का पैंडेमिक शुरू है, तो हमें सबको घर पे रहना है, stay home stay safe of course. तो इन्होंने हेल्थ केयर के इसमें भी एक प्रोडक्ट लाइन शुरू कर दी है बेसिकली, जो है आपको अलग अलग ऑक्सीमीटर्स, जैसे मैंने आपको अपने Omi Techreviews में बताया था, मैंने Dr. Trust का वो ऑक्सीमीटर का रिव्यू किया था, तो अगर आपने वो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है मैंने, और इधर आप में देख सकते हो। एनीवेज गाइस, तो coming back to the video, तो जैसे मैंने आपको बताया ऑक्सीमीटर है, थर्मोमीटर है, फिर ऑक्सीजन लेवल्स को ये करने के लिए अलग अलग, मतलब बेसिकली Health Care Products भी आपको Zebronics की तरफ से ऑफरिंग मिल जाती है। तो that's really good thing. I know ये ComputerPeripherals ब्रांड है, बट ये अभी बहुत ही ऐसा वाइड रेंज आ रहे हैं, इसके अलग अलग प्रोडक्ट्स लाइन्स आ रही है, तो दैट्स अ गुड थिंग। और अगर आपको अडेप्ट करना चाहिए, जैसे मैंने आपको बताया अडेप्ट करना चाहिए अराउंड द एनवायरनमेंट कैसे है, मतलब अभी जो ट्रेंडिंग चल रहा है उसके हिसाब से अगर आप चलोगे तो आपका ब्रांड कभी भी ऐसा लॉस में नहीं जाएगा, हमेशा प्रॉफिट में ही जाएगा। और अगर आप अच्छे अच्छे इनोवेशंस कर रहे हैं तो दैट्स रियली गुड थिंग। और क्यों ना, क्योंकि सेम प्रोडक्ट्स बेच बेच के हमेशा फायदा है क्या, अलग अलग आप न्यू इनोवेशंस लाओगे तो everyone would be happy as customers, I am saying. So anyways guys, तो आगे बढ़ते हैं और Accessories के बारे में आपको बता दूं तो Zebronics के बारे में आपको बहुत अच्छे अच्छे Accessories मिल जाते हैं, जैसे उनकी USB cable, micro USB cable, फिर उनका कार चार्जर मिल जाता है। फिर उसमें आपको अभी उन्होंने एक नया लॉन्च किया है स्मार्ट वॉचेस, तो स्मार्ट वॉचेस भी Zebronics ने लॉन्च की है, तो उसे भी आप कंसिडर कर सकते हो। अगर आप मार्केट में स्मार्ट वॉचेस अच्छे मतलब क्वालिटी और अच्छे फीचर्स के साथ स्मार्ट वॉचेस देख रहे थे, और अगर आपका बजट रेंज है अच्छा खासा, मतलब ज़्यादा नहीं है, थोड़ा बजट रेंज वाला है, तो definitely you can consider this Zebronics smart watches as well. Anyways guys, तो फिर आगे बढ़ते हैं। तो यार हाँ, <laughs> ये प्रोडक्ट लाइंस की लिस्ट खत्म ही नहीं हो रही। तो यहाँ पे हमें मिल जाता है पावर सोल्यूशन। सो गाइस, ये Zebronics ने लिटरली यूपीएस के जो प्रोडक्ट लाइंस है उसमें भी नेल कर दिया, क्योंकि लिटरली प्रोडक्ट पावर सोल्यूशन मतलब इसके भी आपको बैटरीज और इसके भी यूपीएस मिल रहे हैं। तो यूपीएस बेसिकली आपको पता है uh, अपने पीसीज या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स पे लगाते हैं, तो बेसिकली जब भी आप पावर कट होगा तो आपका प्रोडक्ट या फिर जो इलेक्ट्रॉनिक आइटम है वो अचानक शट डाउन ना हो जाए, थोड़ी देर के लिए एक आपको एक बैकअप मिल जाता है। बेसिकली एक इन्वर्टर की तरह काम करता है, बट पूरा टाइम नहीं, बस आपको ज़्यादा से ज़्यादा हाफ एन आवर तक इसका बैकअप मिल जाएगा। That is the thing.
और ये अभी जो नया प्रोडक्ट्स आए हैं वाईफाई के लिए, ये यूपीएस, छोटा यूपीएस होता है, बट वो भी Zebronics ने निकाला है अपने प्रोडक्ट ऑफरिंग में। तो that's really a good thing. So basically आजकल वर्क फ्रॉम होम का कल्चर चल रहा है, तो फिर सारे वाईफाई राउटर्स ऐसा या फिर मतलब मोस्टली सिटी एरियाज में तो लाइट नहीं जाती, बट ये uh, होना बहुत अच्छी बात है क्योंकि अगर इन केस कभी लाइट गई तो आपका वाईफाई डाउन हो सकता है और फिर आपको वर्कलोड के वजह से प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। तो definitely that is also a good product offered by Zebronics. So guys अभी बात कर लेते हैं एक इंटरेस्टिंग चीज के बारे में जो है बेसिकली Zebronics ने उनके ब्रांड के लिए एक मंत्रा रखा है जो है EQR, जो मैं आपको अभी इंटरेस्टिंगली बताता हूँ जो क्या है EQR मंत्रा। सो गाइस ये EQR मंत्रा क्या है मैं आपको बताता हूँ। EQR has excellence, quality and reliability. So guys ये EQR मंत्रा अपने Zebronics के प्रोडक्ट्स में इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है, जो बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि ये सारे क्वालिटीज होना एक प्रोडक्ट में एक ब्रांड की तरफ से बहुत ही अच्छी बात है और एंड कस्टमर के लिए ये डेफिनेटली एक रिलायबल ब्रांड की तरफ मतलब ट्रस्ट फैक्टर बढ़ाता है। तो excellence quality, excellence quality and reliability, that is the EQR mantra. तो इनके एक्सेलेंस के बारे में मतलब बता रहा हूँ मैं, जैसे कि कि प्रोडक्ट की इनोवेशन सारा सारा एक्सेलेंस है, फिर इनके प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी है और रिलायबिलिटी मतलब आप ट्रस्ट कर सकते हो, ब्लाइंडली ट्रस्ट कर सकते हो Zebronics एज अ ब्रांड के लिए। तो ये उसी लिए इंट्रोड्यूस किया उन्होंने EQR मंत्रा। तो बेसिकली ये इनके एम्प्लॉयज के लिए है जो uh, काम करते हैं उसमें Zebronics कंपनी में, कि ये EQR मंत्रा को फॉलो करे, सारे क्वालिटी को अच्छा रखे, सारे इनोवेशंस एक्सेलेंट रखे और, और रिलायबल बनाए Zebronics एज अ ब्रांड को। तो definitely that's the thing. Anyways guys, तो अभी सबसे मेन चीज के बारे में बात कर लेते हैं, after sale support. So guys ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कभी भी कोई नई कंपनी आती है, अभी Zebronics भले ही नई कंपनी नहीं है बट फिर भी आज भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि ये जो Accessories या फिर ऐसी कंपनीज को सपोर्ट नहीं करेंगे, उनको एक ब्रांडेड चीज चाहिए होती है। बट अगर मैं एक चीज बोलूँ कि ये अगर अच्छी ऑफरिंग्स, प्रोडक्ट ऑफरिंग्स, अच्छी क्वालिटी स्पेसिफिकेशंस और आपको इसमें अच्छा बेसिकली प्रोडक्ट इनोवेशंस मिल रहे हैं अलग अलग कैटेगरी में, तो why not आप कंसिडर कर सकते हो Zebronics को। और after all that's and made in India products है ये सारे यार, तो डेफिनेटली अगर आप मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स को प्रेफर करोगे तो वो बहुत ही अच्छी बात है। और गाइज आफ्टर सेल सपोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं। सो गाइज इन केस अगर आपका कुछ भी कुछ भी खराब होता है या फिर मतलब ये सारे प्रोडक्ट लाइन में से कोई भी प्रोडक्ट्स खराब होते हैं तो इनकी आपको एक्सटेंसिवली मिल जाती है वारंटी बेसिकली। और इसके आफ्टर सेल सपोर्ट के लिए मैं आपको बता दूं, इसमें लिटरली आपको 117 सर्विस सेंटर्स मिल जाते हैं आपको। <laughs> 117 service centers all over India. और मुंबई की बात करूँ तो ऑल ओवर मुंबई आपको 12 सर्विस सेंटर्स मिल जाते हैं, वो भी अलग अलग मेन रीजन्स में मिल जाते हैं। So that's really good thing. तो डेफिनेटली अगर मुंबई में रहते हो और आपको Zebronics में से कोई भी चीज़ लेनी है तो दैट्स नॉट वरी, ऐसा कुछ बाय गॉड्स ग्रेस ऐसा कुछ नहीं हो कि आपके प्रोडक्ट में कुछ प्रॉब्लम आए और आपको सर्विस सेंटर जाना पड़े। बट इन केस ऐसा कुछ होगा तो definitely you can rely on Zebronics के ऑनलाइन सपोर्ट और ये सर्विस सेंटर्स के साथ। सो गाइस ऑनलाइन सपोर्ट भी मिल जाता है, 24/7 ऑनलाइन सपोर्ट मिल जाता है आपको इसमें। और एक चीज मैं आपको बताना भूल गया, आ, हाँ, e waste management. So guys Zebronics ने ये जो इलेक्ट्रॉनिक्स और ये सारे ComputerPeripherals है तो उनको बेसिकली आप जैसे खराब हो जाते हैं या फिर खराब ओल्ड हो जाते हैं तो आप रिप्लेस कर दो नए प्रोडक्ट्स के साथ। तो ये सारा वेस्ट प्रोडक्ट्स, ये जो ई वेस्ट है बेसिकली इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, तो ये कहाँ पे जाएगा? तो इन्होंने खुद का एक Zebronics का ई वेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम बनाया है। So that's really good thing. तो अगर आप अपने सारे Zebronics के जो भी है ये प्रोडक्ट्स हो, पेरिफेरल्स, ComputerPeripherals अलग अलग है, तो ये आप इस पर रजिस्टर कर सकते हो और अपना जो भी जुना माल या फिर प्रोडक्ट जो खराब हो चुका है उन्हें आप सबमिट कर सकते हो। सो बेसिकली ये ई वेस्ट को मैनेज करके उनको अच्छे से डिकम्पोज, मतलब वो एक अलग प्रोसीजर है अलग। तो बेसिकली ई वेस्ट मैनेजमेंट अपने कंपनी को खुद से ऐसे एक प्रोग्राम रखना, दैट्स रियली गुड थिंग। तो उन्होंने ये इनिशिएटिव लिया है Zebronics ने ई वेस्ट मैनेजमेंट का, तो that's a good thing. Anyways guys, so to sum up, तो मैं बताना चाहूँगा कि Zebronics को कांस्टेंट इनोवेशन के बारे में और ये जो बेसिकली इन्होंने अलग अलग नए प्रोडक्ट्स के साथ ये जो शुरुआत की है प्रोडक्ट लाइंस, वो बहुत ही अच्छी बात है। जैसे मैंने आपको बताया एनवायरनमेंट अडेप्टेबिलिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ये अलग अलग प्रोडक्ट्स और कांस्टेंट इनोवेशन और क्वालिटी प्रोडक्ट्स और बजट रेंज को मद्देनजर रखते हुए तो डेफिनेटली एक अच्छा कंपनी कंपटीटर है। सारी अच्छी Zebronics कंपनी भी और मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स भी बहुत अच्छे हैं। तो जैसे मैंने आपको अलग अलग प्रोडक्ट लाइंस बताए तो सारे उसके डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा कौन से कौन से अच्छे प्रोडक्ट्स है, लाइक उनके Master Links, तो आप उनको जाके चेकआउट कर सकते हो। और Zebronics की मेन वेबसाइट का भी लिंक दे दूंगा, तो आप मेन वेबसाइट को जाके चेकआउट कर सकते हो और उधर सारी इन्फॉर्मेशन जैसे मैंने आपको बताया वो आपको मिल जाएगी। Anyways guys, that's it of the video. अगर आपको अच्छा लगा ये अपना best tech companies with made in India products का एपिसोड 1, तो डेफिनेटली लाइक कर देना इस वीडियो को, शेयर करना अपने फ्रेंड्स और फैमिली तक, ताकि उनको पता चले कि ये अलग अलग बेस्ट टेक कंपनीज इतने अच्छे अच्छे मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स बना रही है। तो दैट्स रियली गुड थिंग, वो कंसिडर कर सकते हैं Zebronics को और अलग अलग टेक कंपनीज को as well. Anyways guys, that's it of the video. Please subscribe कर देना अपना Omi Tech Reviews चैनल को और बेल आइकन जाना बोले। So guys, see you in my next video, bye.